हेलो डियर स्टूदेंट्स, आज मैं थोडेशनाल शेर करन जा रही हैं डिटेल्स एबाउट यूमन टीथ बेटा जिस तरह की थो आनू पता है, आपने मूदे विच जड़े दांद हुन देने, एहे चार तरांदे हुन देने इनसीजर्स, जिन आनू कटिंग टीथ कहने हैं, कनाइन्स, टीरिंग टीथ, प्री मोलर्स और मोलर्स जड़े चुइंग और ग्राइंडिंग ऑफ फूड वासते यूज हुन देने बेटा, जड़ो बच्चा पैदा हुन दा है, ओधों उस दे मूदे विच दंद नहीं हुन दे जड़ो कोई बच्चा सातथ मीने दा हो जान दा है, ते उस दे मूदे विच दंद आने शिरू हो जान देने पहले जड़े दंद आंदे ने उना नों आपमा दुद्दे दंद या मिल्क टीत कहने हैं तुसी स्क्रीम ते देख सकते हो मिल्क टीत दा डेंटल फॉर्मुला में तो नों शेयर किता है 2102 एक इस चीज दा फॉर्मुला है बिटा इस चीजर्स किनने आंदे हैं मिल्क टीत देविच दो कनाइन्स वन प्री मोलर्स नहीं हुन दे मोलर्स हुन दे हैं दो इस तरह एहे एननों तुसी अगर 4 नाल मल्टिप्लाई करोगे ता टोटल नंबर ओफ टीत वाटे कुल 20 आजेगा उपर और नीचे सेम फॉर्मुला लिखन दा मतलब है उपर ले जो देविच अपर जो और लोर जो उना देविच सेम नंबर ओफ टीत हुन दे है बटे टीत रैंडम ग्रो कर दे है समय समेनल आन दे है आते कुछ समय बाद मिल्क टीत हो ली ओली गिरना शिरू हो जान दे है जिस्तो बाद बच्चे पे मूदे विच पर्मानेंट टीत आने शिरू हो जान देने स्थाई जड़े दांद हो जड़े सारी उमर थोड़े मूच रहन दे है तक कोई वी व्यक्ति बुजूर्ग नहीं हो जान दा जदो इंसान बुजूर्ग हो जान दा है ते उस दे दांद फिर द्वारा डिगने शिरू हो जान दे है ते पके दांद आन दा पर्मानेंट टीत दा जो डेंटल फार्मुला है वो होंदा है ज़ा पर्मानेंट टीत मैकसिमम फती टू यानि बत्ती होंदे हन जड़े पर्मानेंट टीत होंदे हन जदो मिल्क टीत चाड़ जन दे हन उस तो बाद पर्मानेंट टीत आने शिरू होंदे हन और इसी तरह जदो व्यक्ति पंजाब 55 साल दी उमर क्रॉस कर लेंदा है ते उस तो बाद उस दे पर्मानेंट टीथ भी होली होली चड़ने शिरू हो जान दे हन लेकिन कई बार आपा देखिया है कि कईयां दे दंद बुजूर्ग अवस्था दे विच भी बहुत वदिया हुन दे हन यह क्यों हुन दे हन यह थोड़ी ओरल हाइजीन ते डिपेंड करदा है यानि कि तुसी अपने मूद दी साफसफाईदा दंदा दी साफसफाईदा किन्ना त्यान रख देओ इस करके जेड़े थोड़े पर्मनेंट टीथ है वो थोड़े नाल लंबी उमर तक चलन कई सालना तक तुसी चीजां दा स्वाध ले सको इस दे लई बहुत जरूरी है कि तुसी अपनी ओरल हाईजीन दा त्यान रखो यानि कि दिंच दो बार ब्रश जरूर करो एक बार स्वेरे एक बार राती सौन लग गया सो ब्रश यूर टीथ ट्वाइस अडे सेकेंड यू मस्ट रिंस यूर माउध आफ्टर इटिंग एनिधिंग स्पेशली स्वीट फूड आइटम्स दा आइटम्स कंटेनिंग शुगर मिठा खान तो बाद अपने मूँ नू साफ जरूर करो सो प्यारे विद्यार्थियो यूमन टीथ बारे इन्फोमेशन तो अनू के होज़े ही लगी कमेंट करके जरूर दस्यो जानतो पहला वीडियो नू लाइक करना ते शेर करना ना पुल लियो चैनल नू सब्सक्राइब जरूर करो थैंक यू